बोलो मुंह तो खोलो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पीयूष पारे और युवाओं पर आधारित हमारे इस खास कार्यक्रम में आज जिस विषय को लेकर हम आपके बीच में मौजूद हैं वो विषय इन दिनों देश भर में गरमाया हुआ है। दरअसल देश में Lok Sabha Election का ऐलान हो चुका है, तारीखों का ऐलान भी हो ही चुका है और अब बटन दबाने की बारी भी आ चुकी है। लेकिन इलेक्शन को लेकर आखिर देश के युवा सोचते क्या हैं और युवाओं के मन की बात जानना इसलिए भी जरूरी है कि आंकड़े कहते हैं कि 21 करोड़ से ज़्यादा ऐसे युवा हैं जिनकी उम्र 18 साल से लेकर 29 साल के बीच में है, जो देश का भविष्य तय करते हैं। वहीं डेढ़ करोड़ के लगभग ऐसे वोटर्स हैं जो पहली बार इस इलेक्शन में अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। लेकिन चुनाव को लेकर जो तमाम तरह तरह के सवाल होते हैं युवाओं के जहन में, खास तौर पर बार बार इलेक्शन का सामना करना पड़ा। पिछली बार हमने विधानसभा इलेक्शन देखे और अब Lok Sabha है, उपचुनाव आएंगे तो फिर वोट होगा, लोकल बॉडी के इलेक्शन होते हैं तो उसे लेकर भी कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है वो मतदान की बारी आती है। एक देश एक इलेक्शन का मुद्दा भी गरमाया हुआ है। ईवीएम मशीन को लेकर कई तरीके के सवाल है, इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर कई तरीके के सवाल है। तो आइए युवाओं के मन को टटोलते हैं, नब्स को भी टटोलते हैं और जानते हैं कि आखिर इस इलेक्शन को लेकर युवा सोचता क्या है। ऋषिका, पहले तो आपसे एक सवाल है कि आखिर इलेक्शन को लेकर आज का युवा सोचता क्या है, क्योंकि हमने देखा है कि पहले से जो बदला दौर है उसके बाद में युवाओं की भागीदारी इलेक्शन में बहुत बढ़-, बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हमने देखा है कि चाहे इलेक्शन कैंपेनिंग की बात हो, इलेक्शन से जुड़े मुद्दे हों, उनसे जुड़े हुए सवाल हो, युवा बड़ी दिलचस्पी के साथ में कहीं ना कहीं उसमें हिस्सा लेता है। लेकिन जो इलेक्शन बार बार आते हैं, हम लोग देख रहे हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन का एक फार्मूला भी इन दिनों लगातार देश में गरमाया हुआ है, लेकिन ये जो चुनाव का बदलता दौर है उसे युवा कैसे देखता है?
जी, मैं बिल्कुल यही कहना चाहूँगी कि वो आज ट्रेंड बदला हुआ है। पहले के ज़माने में हम पार्टी बद्धित हुआ करते थे, पर आज हम उस नई सोच को आगे बढ़ाने के लिए आते हैं। क्योंकि पहले हमें बोल दिया जाता था कि हम इस पार्टी में अपना वोट देंगे, लेकिन आज हम Manifesto देखते हैं क्या क्या हमारे लिए नया आने वाला है। क्योंकि हम युवा हैं, हम इस देश को आगे बढ़ाएंगे, तो हमें ये देखना पड़ेगा क्या क्या चीज़ें हमारे देश के आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छी हो सकती हैं। पहले हमारे नेशन में वन नेशन वन इलेक्शन नहीं था, पर वो आया है तो इससे बहुत सारी चीज़ें बदली हैं। इससे हमारे जितने भी बजट एलोकेशन है वो हमारे अच्छे होते जा रहे हैं, और क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत वाइड हो जाती है तो उसको भी हम कम करते जा रहे हैं। और ये बहुत अच्छा एक निर्णय साबित हुआ है जो कि बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ते हुए हमें दिखते भी हैं।
हाँ, अमर, आप क्या मानते हैं किस तरीके से इस बदलते हुए इलेक्शन के पैटर्न को आप देख रहे हैं? क्योंकि अब तो युवाओं की भागीदारी है, हम देख रहे हैं कि नए वोटर्स हैं वो भी एक्साइटेड होते हैं, और जो चुनाव को लेकर चर्चाएं होती हैं, चाहे Manifesto को लेकर हो, योजनाओं को लेकर हो, कैंडिडेट को लेकर हो, पॉलिटिकल पार्टीज़ को लेकर हो, इनमें भी अब युवा काफ़ी दिलचस्पी दिखा रहा है। कैसे देखते हैं आप इस बदलते दौर में युवाओं की महत्वपूर्ण भागीदारी को?
सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा कि जो लोकतंत्र का यह महापर्व है, जो हमारे सामने जो आम चुनाव है, इस चुनाव में सबसे आपने जिस तरीके से आंकड़े बताए हैं कि ढाई करोड़ से अधिक जो है वो नए युवाओं ने अपना पंजीकरण करवाया है और करीब 18 से लेके तो 29 साल के जो युवा युवा हैं वो उनकी जनसंख्या करीब जो है वो 21 करोड़ के समथिंग उन्होंने मतलब मतदाता अभी इसमें शामिल होंगे।
हाँ, 21 करोड़ के ऊपर है। जी
तो इस तरीके से हमें देखते हैं कि कम से कम जो टोटल वोटर्स है उनकी संख्या करीब 97 करोड़ यानी संतानवे करोड़ है, तो उनका करीब एक जो एक बटे पाँच हिस्सा है वो करीब देश के युवा हैं।
जी।
तो देश के युवाओं का इस इलेक्शन में जो है महत्वपूर्ण योगदान भी है और वो चाहे तो किसी भी पक्ष को जीता या हरा सकने में अपनी निर्णायक भूमिका निभा सकते हैं।
जी।
देश के युवा वर्तमान समय में जो पुराने ट्रेंड्स हैं राजनीति के या फिर लोकसभा चुनाव के, तो उन पुराने ट्रेंडों से उभर कर एक नए नई व्यवस्था या नए मुद्दों की ओर आकर्षित हो रहे हैं। वो मुद्दे आज की तारीख में सरकारी नौकरी हो या फिर शिक्षा हो या स्वास्थ्य हो या फिर अगर बात कहें तो समानता, समानता के मुद्दे पे भी युवा जो है, जैसे कि मान लीजिए आप किसी एक पार्टी के हैं परंतु वो दूसरी विपक्ष की पार्टियों के लिए भी सहानुभूति रखते हैं, क्योंकि वो लोकतंत्र की रक्षा के लिए मतलब आगे बढ़ के और अपना सहयोग देना चाहते हैं या फिर अपनी भागीदारी साबित करना चाहते हैं। उसमें आज का जो वर्तमान का युवा है वो रोजगार का सबसे प्रमुख मुद्दा जो लिए बैठा है वो रोजगार और बेरोजगारी का मुद्दा है। हालांकि सरकार की नई नई कोशिशों के माध्यम से स्वरोजगार की तरफ भी एक निर्णायक कदम युवा उठा रहे हैं और जिस तरीके से हम देखते हैं कि देश में यूनिकॉर्न्स का जो है वो विकास हो रहा है, स्वरोजगार का विकास हो रहा है, स्टार्टअप्स डेवलप हो रहे हैं, तो इस हिसाब से युवा जो है इन मतलब जो पुरानी सरकारी ट्रेंड्स है उन ट्रेंड से भी ऊपर कर और स्वरोजगार की दिशा में भी आगे बढ़ रहा है। और ऐसे में किसी भी एक सरकार जिसकी नीतियाँ वो इन दिशाओं में अगर काम करेगी तो कहीं ना कहीं युवा उनकी तरफ ज़्यादा आकर्षित होता है।
तो क्या आपको लग रहा है कि कनेक्ट कर पाता है पॉलिटिकल पार्टियों की बातों से युवा आजकल का?
जैसे कि जब जब भी चुनाव होते हैं उसके पहले पार्टियां अपना जो है manifesto अपना जो manifesto है वो जारी करते हैं, तो युवा कहीं ना कहीं manifesto के आधार पर भी वोटिंग करता है और कहीं ना कहीं जो पार्टियों के इतर हटके जो एक व्यक्तिगत कैंडिडेट की छवि है उस छवि के आधार पर भी वोट करता है।
जारी करती है। हम्म।
तो आज का जो युवा है वो इन दोनों को लिंक करते हुए और राष्ट्र की बातें करता है, इन दोनों को लिंक करते हुए जैसे व्यक्तिगत व्यक्त, भी अपना मतलब मतदान देता है।
जी कशिश, आप क्या मानती हैं कैसे इलेक्शन का प्रारूप अब बदल चुका है? पहले हम देखते थे कि जो है वो इतना एक्टिव युवा होता नहीं था, लेकिन अब तो हर जगह हम लोग देख रहे हैं इलेक्शन की बातें होती हैं तो युवा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। और ये जो ट्रेंड बदला है इसमें युवा अपने आप को कहाँ पर पाता है?
आजकल का युवा फ्री एंड फेयर वोटिंग पे विश्वास करता है। हमें लगता है कि पहले के ज़माने में सोशल मीडिया में लोग इतने एक्टिव नहीं रहते थे, लेकिन आज का युवा जो सामने दिखाया जा रहा है उसके पीछे की हकीकत भी देख पाता है, चाहे वो कोई भी सिचुएशन हो, चाहे वो इलेक्टोरल बॉन्ड्स की बात करें, उसका स्कैम सामने आना, या फिर कोई मणिपुर की बात कर लें, या आप लद्दाख की बात कर लें, हम सिर्फ सामने की सच्चाई नहीं देखते, उसके पीछे की कहानी भी हमें पता रहती है। तो आज का युवा अवेयर है, ना सिर्फ अपने बारे में सोचता है, मगर ये दे भी, देख भी रहा है कि देश में क्या चल रहा है, वातावरण कैसा है, और उस हिसाब से हमें फ्री एंड फेयर वोट करने का कैसा तरीका अपनाना चाहिए।
चलिए पीयूष, आप क्या मानते हैं कैसे युवाओं की भागीदारी अब बढ़ी है, इलेक्शन की तमाम जो गतिविधियां होती हैं उनमें युवाओं को, युवाओं की सोच किस तरीके से कनेक्ट हो पा रही है?
देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं कि एटीन किए जाते आते एक युवाओं को, एक youth को एक सबसे बड़ी जिम्मेदारी मिल जाती है लोकतंत्र में अपना मतदान देने की, जो उसका समानता का अधिकार भी है और जो उसको महत्वपूर्ण अधिकारी बनाता है, जिम्मेदार बनाता है इस देश के लिए।
हम्म, हम्म, जी।
लेकिन जब देखा जाए कि युवा जब वोट करने जाते हैं तो वो मैक्सिमम इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जब जाते हैं तो वो मैनिपुलेटेड ना हो जाए, इस बात पे वो ध्यान रखना उनका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
सोशल मीडिया का जो कंटेंट उनके सामने आता है, अगर उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हैं या वो इस चीज़ को देखते हैं कि जो भी पार्टी या जो भी नेता उनके समक्ष खड़ा हो रहा है, जो वो लीडर अपना मानते हैं जिनको, जो उनके विकास के लिए, जो youth के विकास के लिए, और यही नहीं वो economical, geographical and political level पे जो देश को संभाल सके, जो देश को आगे ला के स्थान दे सके, youth उसी के साथ ही जाना पसंद करे।
ईशा, आप क्या मानती है, किस तरीके से देखती है बदलते परिवेश में चुनाव और युवाओं को?
देखिए, मैं सबसे पहले युवा की परिभाषा आपके सामने रखना चाहूँगी। आज 2024 के इस दौर में हम युवाओं को जेनजीज बुलाते हैं।
हम्म।
आपको लगता है कि युवा सिर्फ दृष्टि रखता है कि आप जो बता देंगे वो वह समझ जाएगा, परंतु युवा की दृष्टि अपार दृष्टि है। हम वह नहीं देख रहे जो आप हमें सोशल मीडिया पे दिखाना चाहते हैं, हम वह भी देख रहे हैं जो हमें दिख रहा है, जो हमने manifesto में पढ़ा हुआ है। और जो युवा है हमारा आजकल का, वो सब कुछ समझ रहा है कि उसके साथ क्या चल रहा है। और मैं एक बात और बताना चाहूँगी कि अभी जब इलेक्शंस होते हैं तो आप प्रिडिक्ट कर लेंगे कि कौन सी पार्टी जीतेगी, परंतु जब युवा हमारा वोट देगा तब मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आप प्रिडिक्ट कर ही नहीं पाएंगे कि कौन सी पार्टी इलेक्शन जीतेगी।
चलिए, बहुत महत्वपूर्ण आपने बात कही है। नीरज, मैं आपके पास आना चाहूँगा। एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि बदलते दौर के साथ में चुनाव का ट्रेंड तो बदला है, लेकिन खर्चीले बहुत हो गए चुनाव। हम लोग देख रहे हैं करोड़ों रुपया खर्च हो रहा है। जैसा जो है वो यहाँ पर कशिश ने बताया कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड जैसी चीज़ें भी अब सामने आने लगी है। उसके बाद में पॉलिटिकल पार्टीज़ की बहुत सारी चीज़ें अब स्पष्ट भी हो चुकी है। तो ये अमेरिका जैसे जब देशों में चुनाव होते हैं तो मुझे लगता है कि उससे भी आगे अब हम खर्च में निकल पड़े हैं। नब्बे के दशक में बात की जाए तो कुछ ऐसे पॉलिटिशियंस भी थे, कई पार्टियां भी थी, ऐसे चेहरे थे जो बहुत कम खर्च में, मिनिमम खर्च में चुनाव जीत कर जो है वो संसद तक पहुंचे, विधानसभा तक पहुंचे, जिम्मेदार कहीं ना कहीं पदों तक पहुंचे। तो ये जो बदलता ट्रेंड है, इसके बीच में जो चुनावी खर्चे बढ़े हैं, ये कैसे युवाओं की नज़र से आप लोग देख पाते हैं इसे?
जी, आपने नब्बे का जिक्र किया तो मैं अपनी बात वहीं से शुरू करूंगा।
जी।
जब जेपी ने अपना आंदोलन छेड़ा और तब छात्र जो राजनीति में आए, जो अभी बहुत बड़े चेहरे हैं, चाहे हमारे रामविलास पासवान जी हों, मुलायम सिंह यादव हों, लालू प्रसाद यादव हों, शरद पवार हों, इन जैसे नेता जो छात्र नीति या छात्र राजनीति से एक्टिव राजनीति में कूदे, तब इनके पास वो सर्व सुविधाएं नहीं थी जो पैसे से ये वोटर्स को आकर्षित कर सकते थे। इन पे केवल एक ही माध्यम था, वो था अपनी बात जनता को सक्रिय रूप से पहुंचाने का। तब तब तक के चुनाव बहुत आराम से, बहुत सुगमता और बहुत कम खर्च में हो गए। अब जैसे जैसे ट्रेंड बदलता है, हम देखते हैं कि पूरा चुनाव पैसे पर आमादा कर दिया गया है, और वो इसलिए कर दिया गया है क्योंकि समाज की नैतिकता का पतन होता जा रहा है। आज भी कई सारे वोटर्स जो हैं, एक प्रदेश के ले लीजिए, एक ज़िले के ले लीजिए, कम से कम पचास प्रतिशत वोट ऐसे होते हैं जो अगर भाषा गलत ना हो तो बिक सकते हैं। ऐसे वोटर्स भी हैं। अगर हम उन वोटर्स को ये कह सकें कि अपने वोट को बेचना नहीं है, अपने वोटों का सक्रिय रूप से पालन करना है ताकि वो वोट हमें ही प्रतिफल के रूप में किसी और मार्गों से प्राप्त हो, तो हमें ज़रूर ये चुनाव जो है वो कम खर्च में सक्रिय रूप से कराए जा सकते हैं।
तो ऐसा आपको लगता है इस दौर में भी ये चीज़ें अब फिर से आपको लगता है कि इसकी शुरुआत हो सकती है, खर्च कम हो, जनता तक बात बेहतर तरीके से कहीं ना कहीं समझाई जा सके?
जी बिल्कुल हो सकती है। इसका मैं उदाहरण देता हूँ। गुजरात में जिग्नेश मेवाणी हैं, बिहार में कन्हैया कुमार हैं, राजस्थान में हमारे रविंद्र सिंह भाटी हैं। ये छात्र राजनीति से निकले हुए बहुत नवयुवक हैं जो कि यह कह रहे हैं कि पैसों के बल पर चुनाव नहीं हो सकते, प्रलोभन के बल पर चुनाव नहीं हो सकते, फ्री बीस के बल पर चुनाव नहीं हो सकते। यह वास्तव में जो मुद्दे हैं, जो ग्राउंड लेवल के मुद्दे हैं, उन मुद्दों को लेकर जनता के पास जा रहे हैं और अपना परिणाम स्वरूप विजय तिलक लेकर वापस आ रहे हैं। तो मैं देखता हूं कि ट्रेंड बदल रहा है और ये नई युवा पीढ़ी पूरी तरह से सक्षम है चुनाव को कम खर्च में करवाने को, चुनाव को संयमित रूप से करवाने को।
चलिए, ये एक बड़ा मुद्दा है कहीं ना कहीं। मुझे लगता है कि अब जो चुनाव का खर्च हो रहा है वो उस पर भी अब जनता भी देख रही है, युवा भी देख रहे हैं। चलिए मैं आपके पास आऊँगा विभूति, आप क्या मानती हैं किस तरीके से जो है वो एक खर्च की जो सीमा है वो बढ़ रही है? हालांकि इसको लेकर इलेक्शन कमीशन भी अपनी कहीं ना कहीं यहाँ पर निगाहें उनकी भी है, लेकिन उस बीच में कैसे आप देखते हैं, क्योंकि अमेरिका जैसा एक ऐसा देश है जो हमसे जो है इकोनॉमी में आगे है, इलेक्शन वहाँ पर जिस तरीके से जिस पैटर्न में होते हैं, लेकिन वहाँ पर कम खर्च में चुनाव हो जाते हैं और हमारे यहाँ पर करोड़ों रुपए फूंक दिए जाते हैं।
वन नेशन वन इलेक्शन वाली पॉलिसी देश के लिए अच्छी रहेगी क्योंकि इससे खर्चा एक तो सबसे पहले कम होएगा चुनाव के दौरान जो किया जाता है, और जो लोग मतलब जैसे जो जॉब वाले लोग हैं, जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं, उनकी ड्यूटी इलेक्शन में लगी रहती है, तो वो पूरे अपना काम मतलब जहाँ करना चाहिए उन्हें, जो उनकी जॉब पे वहाँ ना करके आधे समय वो इलेक्शन में ही लगे रहते हैं, कभी कोई इलेक्शन कभी दूसरा इलेक्शन, तो उनका काम भी बढ़ जाता है और वो अपना असली काम सही से नहीं कर पाते हैं।
जी जी।
तो वन नेशन वन इलेक्शन वाली पॉलिसी ज़रूर अपनानी चाहिए जिससे खर्चा भी कम हो।
जी। ऋषिका, एक और महत्वपूर्ण बिंदु है आज की चर्चा का, एक बहुत दिलचस्प विषय भी है, manifesto की हम लोग बात कर रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टीज manifesto जारी करती है, लेकिन कई बार हमने देखा है कि उस पर चर्चाएं नहीं होती है। हमने देखा है कि चाहे पॉलिटिकल दल, दल कोई भी हो, उसमें कोई भी पार्टियां हों, ऐसा आपको लगता है कि manifesto में वो चीज़ें कवर होनी चाहिए जो जनता से सीधे कनेक्ट कर पाए? Manifesto, वचन पत्र, घोषणा पत्र, कैसे युवा आजकल के इन, इन्हें देखते हैं?
आ, पहले हम देखते थे और सुनते थे सब कुछ, लेकिन आज हम डॉक्यूमेंट्री चाहते हैं सब कुछ, कि वो हमारे सामने एक एविडेंस आए कि आप क्या करना चाहते हैं। पहले हम ये डिसाइड कर लेते थे कि हम आने वाले अपने दिनों में ये आपको देंगे, ये फैसिलिटीज़ हम प्रोवाइड कर पाएंगे, जो कि सेटिस्फाइड नहीं हो पाती थी या फुलफ़िल नहीं करवाई जाती थी गवर्नमेंट से, सिर्फ एक हमें एक पेज दिया जाता था। पर आज के जो youth हैं उस डॉक्यूमेंट को देखेंगे भी, उसकी फुलफिलमेंट भी चाहते हैं। सिर्फ हम उस रिप्रेजेंटेशन को नहीं रखेंगे, हम उसकी फुलफिलमेंट के अकॉर्डिंगली ही आगे बढ़ेंगे। तो ये बहुत बड़ी बात है कि manifesto में हम इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा देखना चाहते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट की हम बात करना चाहते हैं, इक्वालिटी की बात करना चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट ऑल द बेसिस पे हम देखना चाहते हैं, रूरल डेवलपमेंट देखना चाहते हैं, रेलवे और सारी चीज़ के फैसिलिटेशन, इन्वायरमेंटल चेंजेस और एजुकेशन सिस्टम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि अगर हम अपने एजुकेशन में ध्यान देते हैं तो आगे वाली जो youth है वो अपना प्रेजेंटेशन तो करेगी ही उस एजुकेशन से, पर वो सोसाइटी के अपब्रिंगिंग में भी बहुत अच्छी फैसिलिटेट प्रोवाइड करवाता है।
जी हाँ, हाँ अमर, मैं आपकी तरफ आऊँगा, इसी सवाल को आगे बढ़ाना है कि क्या सिर्फ चुनावी औपचारिकता ही हो जाता है घोषणा पत्र? क्योंकि हमने देखा है कि अब चर्चाएं नहीं होती, घोषणा पत्र आया निकल गया, ना आपको पता है ना जिनके लिए योजनाएं बनाई जा रही है उन्हें इसके बारे में जानकारी है। पॉलिटिकल पार्टीज़ के कुछ जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, नेता कार्यकर्ता, उन तक ही वो सीमित रह कर रह जाता है। तो आपको लगता है इसमें भी कहीं ना कहीं चेंजेस आना चाहिए?
देखिए, एक अभी एक मुद्दा ये सभी के सामने है कि जो manifesto जारी होता है वो manifesto आज के समय में केवल कुछ ही बुद्धिजीवियों के पास रह कर सिमट जाता है और वो उन्हीं पे डिस्कशन करके मतलब जो जिनके लिए होता है टारगेटेड जनता तक ये चीज़ें नहीं पहुंच पाती है, ना उनको इसमें कोई ज़्यादा इंटरेस्ट आता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो या तो व्यक्ति को देख लेते हैं या फिर एक पार्टी को देख लेते हैं, उनका वचन पत्र को मतलब दरकिनार कर दिया जाता है और वो आम जनता इसके बारे में ज़्यादा विचार विमर्श करती भी नहीं है। इसमें मैं कहना चाहूँगा कि जो आज का युवा है वो ज़रूर इस manifesto की तरफ ध्यान देता है। अगर इन manifesto में उसके रोजगार की बात होगी, उसके शिक्षा की बात होगी, उसके स्वास्थ्य की बात होगी, जाति पाति धर्म से अगर ऊपर उठकर अगर manifesto रहेंगे तो आज का युवा कहीं ना कहीं उन लोगों की तरफ जो लिबरल है उन लोगों की तरफ आकर्षित आकर्षित हो रहा है जो कि विकासवादी सोच रखते हैं।
जी।
परंतु हमें ये भी समझना चाहिए कि केवल जो युवा है वो कुछ मामूली से जो मुद्दे हैं या फिर एक सीमित जनता के मुद्दों को लेकर ना सिमट जाए। क्यों? क्योंकि आज का युवा इतनी आबादी होने के बाद भी अपना पॉलिटिकल प्रेजेंस उतना नहीं साबित कर पा रहा है जितने कि हमारे पुराने नेता और जो पुराने जो हम कह सकते हैं कि पके चावल हैं वो लोग अपना आ, मतलब जो अपनी छाप छोड़ते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
कारण उसका ये कि युवा केवल युवाओं में सिमट करे जाता है, युवा बुजुर्गों की नहीं सोचता है।
हम्म।
युवा गरीबों की मतलब जो उनके जो बेसिक नीड्स होती है उनके बारे में ना सोचते हुए केवल अपने मुद्दे को जो उनके मुद्दे हैं उन तक सिमट जाता है। परंतु आज आवश्यकता ये है कि युवाओं को अपना नेतृत्व साबित करने के लिए केवल युवाओं की का समर्थन आवश्यक नहीं है, उसके लिए उन्हें आम जनता से लेके तो विभिन्न वर्गों, जाति, समुदाय, सभी समीकरणों का समझ रखते हुए उनको आगे बढ़ना चाहिए और शायद ऐसे ही manifesto को उनको प्रमोट भी करना चाहिए।
जी कशिश, एक और महत्वपूर्ण सवाल आपसे, चूंकि आपने कहा था कि अब तो युवा बहुत आगे पहुंच गया है, जो चीज़ें दिखाई दे रही थी, ईशा ने भी ये बात कही थी कि जो चीज़ें दिखाई देती उससे और ऊपर की सोचता है, तो कैंडिडेट के बारे में क्या कुछ दिमाग में रहता है कि क्या सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी का रिप्रेजेंटेटिव है इसलिए उसे वोट दिया जाए, या फिर उसके व्यक्तिगत कामों को लेकर भी कहीं ना कहीं सोचने पर मजबूर किया जाता है? युवा उस तरफ भी सोचता है कि व्यक्तिगत काम ऐसे हैं इस कैंडिडेट के, या फिर इसने ऐसा किया, तो ये तमाम चीज़ें भी क्या माइंड में रहती है?
आजकल के परिवेश में आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि एक ब्रांड बन चुका है, नाम नहीं। लोग नाम पे ज़्यादातर वोट देने की कोशिश करते हैं, चुनाव कोई भी हो, छोटे से लेके बड़े लेवल का, लेकिन लोग एक नाम दे के ही वोट करते हैं। ऐसी चीज़ें आजकल हम देख रहे हैं। लेकिन युवाओं की सोच ये भी है कि किस परिवेश में कैसा हम रह रहे हैं, उसके विपक्ष पार्टी कैसी है, हम सिर्फ चेहरा ना देखें बल्कि हम काम भी देखें।
बिल्कुल।
और हमारी जो ज़रूरतें हैं, जैसे आज हमें रोज़गार की ज़रूरत है, हाँ, आज हमें बदलाव की ज़रूरत है, हमारे देश को आगे बढ़े, ये हमारी सोच है। तो ऐसे में हम सिर्फ चेहरा देख के नहीं, काम देख के भी आगे की सोच रखते हैं। और जैसे ऋषिका जी ने कहा कि ऑथेंटिसिटी होनी चाहिए, एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए कि जिसके आधार पर हम कनेक्ट कर सके उस पॉलिटिकल पार्टी से, उस चेहरे से। तो ये बात सच है कि हमें कनेक्ट करने के लिए एक manifesto की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ये भी सच है कि वो पूरा हो वादा, चाहे वो manifesto में लिखा हो चाहे डॉक्यूमेंट में लिखा हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो पूरा होते हुए हमें नहीं दिखाई देता है। तो हम
तो, तो ये एक चीज़ और बताइए, आपकी क्या क्या कुछ युवा पसंद करता है? एक चेहरा कोई खड़ा है मैदान में है, पॉलिटिकल ऐसा कैंडिडेट है, तो क्या कुछ दिमाग में लेकर?
युवा, आजकल के युवा भी काफ़ी कुछ इन्फ्लुएंस हुए हैं, चाहे वो राम मंदिर के मुद्दे को लेके देख लें, चाहे कोई और बड़े बड़े मुद्दे हैं, उसमें चेहरा भी देखते हैं इंसान की कौन कैसा काम कर रहा है, क्या बदलाव लेके आया है, तो लोग चेहरा ज़रूर देखते हैं।
हम्म
ये मैं
तो क्या क्या उसकी सोच पर भी, उससे सोच से भी कनेक्ट कर पाते हैं? किस
हाँ, उस, उनकी सोच पे भी कनेक्ट कर पाते हैं, जैसे कि डिजिटल इंडिया हो गया और गेमिंग पे फोकस हो गया, ऐसी बहुत सारी एआई पे फोकस हो गया, जो जो youth को पसंद है उस पर अगर कोई टारगेट करता है तो चेहरा भी देखता है youth.
हम्म। हम्म पीयूष, आप क्या मानते हैं, क्या आ, कशिश जो कह रही है कि अब तो युवा बहुत आगे की सोचने लग गया है, कैंडिडेट में क्या कुछ क्वालिटी होनी चाहिए?
सर्वप्रथम तो जो कैंडिडेट इलेक्शन में जा रहा है, खुद एनरोल कर रहा है खुद को, तो उसको अपने अधिकारों के बारे में सबसे पहले ज्ञात होना चाहिए कि वो जो अपना मताधिकार का उपयोग कर रहा है, जो उसका सबसे बड़ा अधिकार है, वो उसका एक फंडामेंटल राइट के तौर पे उसको मान सकता है अगर वो मानना चाहे तो। तो वो पहले जानकारी प्राप्त कर ले कि जिसके लिए मैं वोट देने जा रहा हूँ, क्या वो उस हिसाब से उसने अब तक काम किया है, उनके पिछले कामों पे ध्यान देना चाहिए, उनके अभी के कामों पे ध्यान देना चाहिए। और इस बात पे मुख्यतः उनका विचार होना चाहिए कि youth जो अभी जो मैक्सिमम मेजोरिटी रखता है हमारी कंट्री की, ऑल ओवर वर्ल्ड पे देखा जाए तो वो किस तरीके से उनके लिए वर्क कर रहे हैं, उनका क्या ध्यान रह रहा है, क्या वो ये जान पा रहे हैं कि जो स्टूडेंट्स के लिए भी जैसे कि हाल ही में नई शिक्षा नीति लाई गई थी, तो शिक्षा नीति के अनुसार स्टूडेंट्स के साथ में वो चेंजेस आए हैं, क्या उनके शिक्षा पैटर्न में परिवर्तन हुआ है, क्या उनके जो एम्प्लॉयमेंट की बात की जा रही है वो उस पर वर्क करेंगे। जब वो अपना कॉन्टेस्ट करेंगे, अपने इलेक्शन में जाएंगे, जब वो अपना वोट कास्ट करेंगे, तब ये उनको ये ध्यान रहना चाहिए कि जो वो लीडर को चूज़ कर रहे हैं वो आने वाले पाँच साल की बागडोर वो उनके हाथ में दे रहे हैं, वो खुद ये तय कर रहे हैं कि अब हमारे ऊपर शासन प्रशासन कौन करेगा। तो ये सोच समझ कर youth ने जाना चाहिए। वो केवल एक पर्टिकुलर पार्टी की तरफ अपना माइंडसेट रख के नहीं जाए, वो इस बात को ध्यान रखे कि जो मेरे वर्क को करके दिखाएगा, जो मेरे बिलीफ्स को फुलफिल कर पाएगा, मैं उसी को अपना वोट देना पसंद करूँगा।
ईशा, आप क्या क्या मानते हैं किस तरीके से युवा देखता है, क्या पॉलिटिकल पार्टी की तरफ ज़्यादा झुकाव है या फिर कैंडिडेट की तरफ कहीं ना कहीं यहाँ पर ज़्यादा झुकाव होता है किसी भी वोटर का, और ख़ास तौर पर युवा वोटर्स?
युवा वोटर्स हैं वो ना तो कैंडिडेट का नाम देखते हैं, ना तो वो ये देख रहे हैं कि पार्टी का क्या नाम है, वो सिर्फ काम देख रहे हैं। आपका काम बता रहा है कि आप क्या कर रहे हैं। अगर आप अपने वादे पूरे नहीं करेंगे तो दूध का झला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। आप अभी अपने वादे पूरे मत कीजिए, बाद में आपकी सरकार आएगी या जाएगी वो हम डिसाइड करेंगे।
तो ये क्या युवा आप सोच रहे हैं इस बारे में, आपको लगता है?
हाँ बिल्कुल सोच रहा है। हमने क्या कहा था, युवा की जो सोच है वो बहुत दूरदर्शी है, आप सोच भी नहीं सकते कि हम क्या सोच रहे हैं।
तो क्या ये क्या कहा जाए कि जो कैंडिडेट मैदान में है उनके लिए भी युवा चुनौती, उनके मन को पढ़ना भी बहुत मुश्किल है?
हाँ हाँ, बहुत मुश्किल है।
<laughs> आपसे नीरज जानना चाहूँगा, एक बड़ा दिलचस्प ये एक मुझे लगता है टॉपिक है कि क्या युवाओं के मन को पढ़ना भी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए आजकल चुनौती बन गया है? अब वैसा युवा रहा नहीं है जो पारंपरिक जो है तौर पर आगे बढ़े, अब युवाओं की सोच भी बदली है, तो ये एक बड़ा चुनौती भी है या फिर मुझे लगता है कि और ज़्यादा सतर्क होने की ज़रूरत है किसी भी कैंडिडेट को युवाओं के तौर पर?
एक कवि की एक कविता है कि इस दौर में जीत के वो हकदार नहीं जो वक्त के साथ बदलने को तैयार नहीं। युवा जो है, युवा अपनी परिभाषाएं गढ़ रहा है, युवा के विकास की परिभाषाएं अपनी है, युवा की प्रगति की परिभाषाएं अपनी है। युवा अब उन मुद्दों से आगे बढ़कर सोच रहा है जिन मुद्दों पर हम सदियों से वोट करते आए हैं, हम दशकों से वोट करते आए हैं। आपका जातिवाद का मुद्दा हो, हम धर्म के नाम पर वोट देते आए हैं, हम गरीबी के नाम पर वोट देते हैं, हम आधारभूत सुविधाओं के नाम पर वोट देते आए हैं। लेकिन अब अगर हम वर्तमान परिदृश्य को समझें कि भारत अब इक्कीसवीं सदी में आरंभ तौर पर प्रदेश प्रवेश कर चुका है, हम वर्ल्ड लीडर से कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं, तो निश्चित ही जो तकनीक आ रही है उस तकनीक को युवा पढ़ रहा है और जो प्रत्याशी हैं, जो पार्टियां हैं, उसे युवा के मन को पढ़ना बहुत आवश्यक है कि युवा क्या चाहता है, युवा ने अपनी प्रगति का मार्ग क्या ढूंढ रखा है। अगर उस मार्ग पर, उस मार्ग के कंटकों को वो निश्चित कर पाए, उस मार्ग के कंटकों को हटा पाए, तो युवा निश्चित ही उनका चुनाव करेगा।
चलिए, एक और ऋषिका आपसे मैं महत्वपूर्ण सवाल है, चूँकि विषय निकला है और मुझे लगता है कि इन दिनों आम आदमी के मन में भी ये सवाल है कि जो दल बदल इन दिनों हो रहे हैं, पार्टियों से एक दूसरे की दामन छोड़ना, दूसरी पार्टियों का दामन पकड़ना, तो ये इलेक्शन में जब ये चीज़ें होती इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के दरमियान, इसे लेकर युवा की सोच क्या है, क्या ये सही है?
जी बिल्कुल, दल बदल होना ज़रूरी है मैं तो कहूँगी, क्योंकि इससे हमें, और दल बदल होते भी इसलिए हैं क्योंकि हमें नया बदलाव चाहिए है अपने में, कि हम वो बदलाव ऐसे देखते हैं कि हमारे लिए अच्छा क्या है। अगर हम किसी भी पार्टी से कुछ भी चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो हमें ये प्रोवाइड करे, तो हम उसको देखेंगे कि हाँ वो कर रही है, और अगर नहीं करती है तो फिर हम बदलाव चाहेंगे।
तो क्या स्वाभाविक है, ये सही है आपको लगता है?
ये बिल्कुल स्वाभाविक है, ये तो हमारा ह्यूमन नेचर होता है, इसे हम
अमर अमर आप देख रहे हैं बड़ी जो है वो दिलचस्पी के साथ में, जवाब भी आपने सुना है, कुछ मन में है आपके?
जी, जैसे कि आपने मुद्दा उठाया दल बदल का, तो दल बदल के मुद्दे पे मेरा सिर्फ इतना सा कहना है कि हम तो डूबेंगे सनम तुम्हें भी ले डूबेंगे, वैसी वाली मानसिकता वाले जो नेता हैं, जो आज केवल पद और सत्ता के लालच में इधर से उधर अपने चले जाते हैं और अपनी जनता जो उनके दशकों से जो उनके समर्थक रही हैं उनको अक्सर वहीं पे छोड़ जाते हैं कि हम तो चले, आप किसी और को ढूंढें।
जी। हम्म। तो आप तुम्हारे हवाले वतन साथियों वाला,
सत्ता का लाल, हाँ, अब तुम्हारे हवाले वतन साथी है, तुम करें लोकतंत्र की रक्षा, हम तो चले, हमारी सत्ता हमें मिल जाएगा टिकट और हम यहाँ से नहीं तो वहाँ से लड़ लेंगे। और हम हमारे जो हमारे ऊपर जो आपराधिक प्रकरण है, शायद आ, मुझे कहना गलत नहीं होगा कि आज की जो वॉशिंग मशीन है वो शायद थोड़ी सी ज़्यादा ओवर टाइम कर रही है। हर किसी को जो है मतलब आप इधर आएँ और आप जो है भ्रष्टाचार और इन सब चीज़ों से आप मुक्त हो।
तो क्या ये है युवाओं के बीच में इस तरह की चर्चा है, इस इस, इस टॉपिक पर होती है चर्चा जब आप कॉलेज में होते हैं, आपका ग्रुप्स होता है तो उस दौरान भी?
जी, वो वो एक वो था ना। जी बिल्कुल होती है, बिल्कुल। हाँ, आज से आज से दो या तीन साल पहले वो वाली जो चर्चा होती थी कि इधर से आलू डालेंगे और उधर से सोना निकलेगा, तो एक एक वो मुद्दा जो था अब वो चेंज हो गया।
हम्म।
बस इधर से जो आप भ्रष्टाचारी डालें और उधर से जो है वो एक साफ सुथरा हुआ नेता निकल के आएगा।
चलिए, ये तो आने वाला वक्त है। कशिश, आप क्या मानती है दल बदल के मुद्दे पर, क्योंकि आ, जब इस डिबेट से पहले, इस चर्चा से पहले हमारी बातचीत हो रही थी, उस दौरान भी आपने काफी दिलचस्पी दिखाई थी, तो क्या सोचता है दल बदल क्या स्वाभाविक है? आपको लगता है कि नेताओं का आना जाना,
ये बिन पेंदी का लोटा, बिन पेंदी का लोटा किधर भी ढनक जाने वाली हमारे दिमाग में एक सोच आती है, क्योंकि जैसे आप पैसे के बलबूते पे या सत्ता के दम पे आप देखते हैं कि ढनक जाए कोई नेता, तो यहाँ पे हमारा भरोसा टूटता है। तो पॉलिटिकल पार्टी में एकता दिखाना बहुत ज़रूरी है, और आज जहाँ एकता देखी जा रही है, जहाँ मजबूती देखी जा रही है, वो पार्टी आगे है, और जहाँ फूट देखी जा रही है वो कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ती जा रही है। तो फूट एक कमज़ोरी को दिखाता है, और यहाँ हमारे दिमाग में भी मैनिपुलेट होता है कि जब ये अपने पार्टी का सगा नहीं है तो फिर ये आगे क्या कर पाएंगे। तो ये हमें हमें इन्फ्लुएंस बहुत डायरेक्ट करता है।
तो क्या क्या ये होती है चर्चा, जैसे मैंने अमर से पूछा?
जी जी, बहुत अच्छे से होती है, इसके बारे में हम बात करते हैं और कहते हैं ना, हम तो थे, तुम तो ठहरे परदेशी, साथ क्या निभाओगे <laughs> वाली बात हो जाती है।
<laughs> आप क्या मान रही हैं ईशा, क्योंकि ये दल बदल का मुद्दा तो बड़ा चर्चाओं में है इन दिनों।
मेरा ये सोचना है कि जो युवा है अभी वो काफ़ी रिलीजियस होता जा रहा है।
हम्म।
तो हमने एक बात सुनी है कि जो योद्धा अपना रण छोड़कर भाग जाए वो योद्धा नहीं होता। तो उन्होंने तो पार्टी चेंज कर ली कि उनको टिकट मिलेगी, परंतु मैं ये कहना चाहूँगी कि उनको टिकट तो मिल जाएगी परंतु वोट नहीं मिलेगा बाद में जब वो उनको टिकट मिलेगी।
चलिए, ये बहुत ही दिलचस्प चर्चा हुई है आज इलेक्शन को लेकर। समय का अभाव है, लेकिन बहुत ही अच्छे आज के ये युवाओं की टोली रही है और तमाम जो विषय हमारे बीच में इलेक्शन को लेकर रहे हैं उन पर बेबाकी से बात रखी है, चाहे दल बदल का मुद्दा हो, manifesto का मामला हो, वन नेशन वन इलेक्शन की बात हो, तमाम जो युवा है और ख़ास तौर पर आज की ये जो चर्चा है उससे ये बात तो साबित हुई है कि युवा बहुत दिलचस्पी दिखाते हैं इलेक्शन से जुड़ी गतिविधियों में, चुनाव से जुड़ी तमाम जो गतिविधियां हैं उनमें भी कहीं ना कहीं उनकी दिलचस्पी, उनकी भागीदारी होती है और खुलकर बोलते हैं। इलेक्शन जो है वो पॉलिटिकल पार्टियों के लिए भले ही युद्ध के तौर पर हो, लेकिन इन युवाओं के लिए एक एक चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है और पॉलिटिकल पार्टी हो या फिर कैंडिडेट, इन युवाओं की नज़र सभी पर है, हर एक गतिविधि पर। तो चलिए, बोलो बोलो मुंह खोलो के मुंह तो खोलो के इस खास सेगमेंट में आज इतना ही। अगली बार फिर नए मुद्दे के साथ में युवाओं की एक और नई टोली के साथ में आपके बीच हाजिर होंगे और ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप जुड़े रहिए बंसल न्यूज़ के साथ। नमस्कार।